बंगला देश में एक बार फिर शेख हसीना सरकार बनने जा रही है राष्ट चुनाबों में शानदार जीत दर्ज करने के बाद शेख हसीना पांचवी वार देश की प्रधानमंत्री बनने के लिए तयार है पीम के तोर पर ये उनका लगातार चौथा टर्म होगा प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने सौमबार को शेख हसीना से फौन पर बाच्चीत की और उन्हें चुनाबों में शानदार जीत पर बधाई दी इसके अलाबा पीम मोदी ने एक्स हैंडल पर भी पोस्ट शेर कर शे प्रफल चुनाब के लिए बधाई देता हूं हम बांगलादेश के साथ अपनी साज़ेदारी को और मजबूत करने के लिए प्रतिवत हैं इससे पहले शेक हसीना ने बांगलादेश के राष्ट्रे चुनाबों में एथिहासिक जीत दज करने के बाद मीडिया को संबोधित इस दुरान पतलकार ने उनसे भारत से उनके रिष्टे और पीम मोधी को लेकर सवाल पूछा उन्होंने भारत को सच्चा दोस्त बताते हुए कहा भारत बांगलादेश का बहुत अच्छा और सच्चा दोस्त है उन्होंने 1971 और 75 में हमारा समर्थन किया और क्या कुछ कहा जाते जाते वो भी सुनिये तो वाकचिर्ट पिर प्रमीशा है भी साथ मोधी कि भारत से उन्हों अच्छाइश्ट फिर्गर का और में बेढ़ खिर्प्राट्र बांगलादेश्ट आंपाते पारत्म कि परस्चाइश्ट वालादेश्स क्यू वालादेश्स्त पुल्स्त वालादेश्ट इसल्टका इ me and my sister, myself and other family members. So, India we consider our next door neighbor, and we have many problems but we solve it bilaterally. So, I really appreciate that with neighbor, we have wonderful relationships, and as you know we have a good relationship with every country. यह प्रणीप आप्र लिए श्राव जाट नॉट जा रखना, यह जो एंग नॉटा वाविक का फ्रेड लोग। to give an economic progress and help people have a better life, that is my main aim and all the work we have started, I want to fulfil them so that people get a prosperous life, that is my main aim. Already, I have declared our election manifesto. essä 생oquend Bob이 है, ऩ Book International Communityаки अर्मनीफरी आरही ने के किपारे में कि अपन करते हैं, कि यानोम जानों इटीन जारान लेकिन के कैनी में सिद्टामिस, फकिन साह wszyscy अर्व में करते हैं जानों तो और्मनीफराबीट, वारक्तार्व प्रफच्ट दोडने हम प्रफ़ और भीजकाओंग, आपको और आफ से व हम खर दोड़ाखंगे जाला। और दोड़क़् में काश्रा देस्ट में धितन अगेड़ाय सकते हैं